नमस्कार इन्विसील नियूज में आपका स्वागत है आईए देखते हैं देश दुनिया की टॉप टेन खबरे हिमाचल प्रदेश की कुल्लु में आज सुभा करीब चार बजे बादल फटने की घटना हुई है बादल फटने से पाच मकान पुरी तरह शतिग्रस्त हुगे मनिपूर में हिंसा की बीच दो दिन में मैनमार से 718 नागरिकों की एंटी हुई है इस संबन में मनिपूर सरकार ने आसाम राइफल से रिपोर्ट मांगी संग ने भारत सहित 57 देशों में स्थापित 9000 से जादा मंदिरों का डाटाबेस तयार किया है इसके जरिये संग छोटे मंदिरों को देश के बड़े मंदिरों के साथ जोड़ने की रननीती पर काम कर रहा है महाराष्टर के गड़्ची रोली में दो नक्सलियों ने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया इन दोनों पर आठ लाक रुपे का इनाम था देवेंद्र फड़निस ने कहा जब हमने महायूती गड़बंदन मनाया था उस वक्त सभी बातों पर पुरी तरह से चर्चा की गई थी तीन नेताओ का इहस्परष्ट मानना है कि एकनाच छीन्दे ही महायूती के मुख्यमंत्री रहेंगे राष्ट्री सुरक्षा सलाकार अजीट दोवाल ने चीन के NSA से मुलाकात की है दक्षिन अफ्रिका में दोनों की मुलाकात हुई है दोनों यहां प्रिक सम्मेलन में भाग लेने आये थे एलन मस्क ने सोमवार को ट्वीटर के लोगों को बदल कर X कर दिया है इसे के साथ उनकी किस्मत ने भी पल्टी मारी है होप्स के मुताबिक वो एक बार फिर दुनिया के सबसे अमीर इंसान बन गए है केंद्री वित्तमंत्री निर्मा सीता रमन ने सोमवार को कहा कि आयकर विभाग ने एक लाग से ज़्यादा इंकम टैक्स नोटिस भेजे है ये नोटिस विभाग के पास मोजूद आय की जानकारी और इंकम टैक्स रिटन में दर्ज डिटेल की मैच नहीं होने या RTI दाखिल करने को लेकर भेजी गई है अगस्त के माहिने में स्वतंतरता दिवस से लेकर रक्षा बंदन तक देश में बैंक 14 दिन तक बंद रहने वाल है इसमें चार रव्यार के दूसरे और 14 शनिवार के अउकाश को भी शामिल किया गया है अशी देश दुलिया की टॉप 10 खबरों के लिए देखते रहें इन्बिसे न्यूज धन्यवाद